दोस्तों, आज मैं आपको अगोटी जानवर के बारे में कुछ रोचक जानकारिया दूँगा, तो चलिए शुरू करते हैं। अगोटी जानवर दिन के दोरान बहुत सक्री होते हैं। ये जानवर जंगल में रहा करते हैं। अगोटी सुभाव से भोती शर्मिले जीव होते हैं और खत्रे के मामली संकेत पर भागने लगते हैं या फिर पेड़ों के पीछे छिप जाते हैं अगोटी जानवर पेड़ के खोकले में रहना पसंद करते हैं ये जानवर खरगोश्यों की तरह जमिन के नीचे रहा करते हैं इस जानवर के दांत बहुत नुकिले होते हैं दोस्तों क्या आपको पता है जब ये जानवर कुछ खाते हैं तो गिलहरी की तरहें अपने सामने की पंजों के बीच भोजन को पकड़ते हैं अगोटी मद्धे और दक्षिड अमेरिका के वर्षावनों में पाय जाते हैं जो की वास्तों में बड़े गिनी पिक जैसा दिखाई देता है इसके मोटे बाल एक तैलिय पदार से धके होते हैं जो की रेन कोट की तरह काम करता है इनके बाल इनके दुम पर सबसे लंबे होते हैं अगोटी के सामने के पैरों पर पांच उंगलिया होती हैं ये जानवर अपने पैर के उंगलियों के सहारे चला करते हैं अगोटी जानवर के पास एक छोटी पूँच होती है जानवर की दुम पर चिपकी हुए एक गहरी जेली की तरह दिखती है इस जानवर के दात कठोर वस्तुओं पर कुतरने के लिए डिजाइन किया गया है उनके दातों पर इने मिलकी परते इस तरह से मुड़ी हुई होती है जो कि उन्हें बहुत मजबूत बनाती है ये जानवर अपना अधिकतर समय भूजन की खोज में बिता देता है ये भूजन की तलाश में पानी के कुंडे में डूपकी लगाने में समय बिताते हैं अगोटी, जगवार और बड़े शिकारियों से बचने के लिए पेड़ की खोखले में रहा करते हैं इस जानवर की सुंगने की खमता बहुत अधिक होती है इस जानवर के दोड़ने की रफतार 25 किलोमेटर प्रत घंटे होती है अगोटी जानवर बहुत तेजी से चल सकते हैं ये जानवर अधिक आशरे जनक रूप से यह करिन तक 6 फिट तक सीधी इस्तिती में हवा में उचल सकता है और अपने चारोर घूम सकता है दोस्तों क्या आपको पता है ग्रेवे फल एगोटी जानवर को खाना बहुत पसंद होता है इसकी सुनने की छमता बहुत अच्छी होती है जब फल जमी से टकराता है एगोटी जानवर डौड कर सीधा उसे खा लेते हैं दोस्तों क्या आपको पता है जब इस जानवर के पास बहुत सारे भोजन होते हैं तो भविश के भोजन के लिए ये खाने को अपने छेतर के आसपास अत्रिक्त हिस्सों में छिपा देते हैं दोस्तों एगोटी जानवर अपने छेतर को मूत्र के साथ एक बद्बुदार तरीके से चिन्हित करता है ताकि अन जानवर इसके छेतर भी ना सकी अगर इसके जीवन काल के बारे में बात करें तो इसका जीवन काल करी 15 से 20 साल का होता है तो दोस्तों ऐसी जनकारी के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सबस्ट्रेप करें, धन्यवाद